हेलो फ्रेंड्स मेरा यूट्यूब चैनल बाग बगीची में आपका स्वागत आज हम आपको बताएंगे सेवईया कैसे बनाई जाती है यह हमने एक बाउड सेवईया ली है अब हम इनको फ्राइ करना है और इसमें डालने के लिए यह 250 ग्राम मटर के दाने और दो आलू हमन चोटे-चोटे साइज में काट दिया है सबसे पहले एक पैन में हम सूखी सेवईया बोनते हैं अब इन सेवईयों को निकालकर उसी पैन में हम एक टेबल स्पून देशी ही डालकर यह आधा चमच अजवाइन थोड़ा सा हींग डालते हैं अब हम इसमें एक हमने प्याद छोटे-छोटे पीसिस में काटी ही थी इसको हम बहुन लेते हैं इस देवा यह नोर्थ इंडियन लोग काफी बनाते हैं और ज्याद तर संडे को सुदह का नाश्ता इसी ही का बनता है और सब लोग इसको बड़े शोक से खाते हैं यह प्याज हमारी प्राई हो वही है अब प्याज को निकाल कर हम यह आलू मटर डाल देते हैं इसी पैनी इनको भी थोड़ी देर फ्राई करते हैं अब इसमें हम मसाले डालते हैं यह हमारा नम्मा यह दाल मिर्च पाउडर चाट मसाला और यह धनिया घल्दी अब इसको हम डाल देते हैं यह भूत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है जैसे मैगी बनाते हैं यह मैगी की तरह ही बनती है लेकिन यह मैगी से ज्यादे खाने में टेस्टी लगती है उबल अगर नि controllers वह द ट्यावक है तो दो भूल हम इसमें पानी आड्ड करेंगे तो मतलब हमें एक गलास पानी आला है एक ब मॉयल आने तक इसको खोड़ते हैं अब इसमें देखे एक उबाल आ गया है अब इसमें हम ये सेमियों जो हमने फ्राइब की थी वो हम इसमें एड़ कर देते हैं सेमियों को हमेशक फ्राइब करके ही डालना है कभी कच्ची नहीं डालना है आब इसको हम धग देते हैं कवर कर देते हैं और करीब 10 मिंट बाद गयास धीमी कर देते हैं 10 मिंट बाद हम देख तो देखे हमारी सेवः बिल्कूल बनकर रेड़ी हैos और इसमें देखिए एक अगदाना बिलकुल खिलावा है, मटा भी पूरी पक चुकी हो, आलो भी पूरा पक चुका है, अब इसमें जो हमने प्याज फ्राइ की थी, वो हम उपर से डाल देते हैं, और मिक्स कर देते हैं, अलग से प्याज दालने से इसमें ज़्यादे टेस्ट आता है, हमारी सेमिया बनकर तयार है, अब इनको हम प्लेट में सर्व कर लेते हैं, यह देखिए हमारी आसंड है, तो संडे वो यह रेसिपी बनाईए, सेमिया बनाईए और खाने का मजा लीजिए, यह खाने में बहुती स्वादिश्ट लगती है, मसाल्या आप अपनी इच्छा नुसार कम यह जआदे डाल स कते हैं, जदे श्पाइसी आप खाते हैं, तो जदे मसाल्याद डाल सकते हैं, हम लोग बहुत enfant कम खाते हैं मसाले, देखी है हमारी सेमिया कितनी टेस्टी लगिकने में इतनी अच्छी लग री है खाने में यह भाउत ही सवाधिश्ट बनी है और सबको भाउत ही पसंद आती है आमतोर पर संड़े को प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब करें लाइक करें कमर्स करें शेयर करें तेंक यू